नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आपका ruchi dharman pathshala में। जैसे कि आपने देखा था लास्ट वीडियो में हमने answer writing के लिए एक पहल की है। जैसे कि 2019 के बच्चों के लिए ये answer writing का प्रोग्राम लॉन्च किया गया था, लेकिन ये answer writing का प्रोग्राम ना केवल 2019 के बच्चों के लिए लाभदायक होगा, अपितु 2021 जो बच्चे क्वालिफाई करने वाले हैं प्रीलिम्स और मेंस देंगे उनके लिए भी ये लाभदायक सिद्ध होने वाला है। तो यहाँ पर जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि हमने जो टेस्ट पेपर आपको प्रोवाइड कराया था एक दिन पहले आज के, उस टेस्ट पेपर पर आज डिस्कशन होने वाला है। जिन बच्चों को नहीं पता है उनके लिए एक बार फिर से बता दूं कि 2019 mppsc mains के लिए यहाँ पर एक answer writing प्रोग्राम लॉन्च किया गया है जो 16 अक्टूबर से लेकर 25 नवंबर तक चलने वाला है और ये answer writing टॉपिक वाइज होगी। अब इस टॉपिक वाइज टेस्ट को हम सॉल्व कैसे कर रहे थे बच्चों, मैंने आप लोगों को Telegram चैनल पर कल शाम को ही एक क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड कर दिया था जिसका आज हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं। और मुझे बहुत अच्छा लगा और ये देखकर बहुत खुशी हो रही है कि उसका लाभ ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों ने लिया है और लेते रहेंगे। साथ ही साथ इतने सारे बच्चों ने उसके क्वेश्चन के जो आंसर हैं वो फॉर्मेट पर्सनल लेवल पर भी सेंड किए और उस क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट किया। अब यहाँ पर हम उसका सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। आप जैसे कि देख रहे होंगे बच्चों कि हमने यहाँ पर आज ब्लैंक स्क्रीन पे डिस्कशन करने का सोचा है। उसके पीछे रीजन ये है कि आपको पहले या पहले टेस्ट के डिस्कशन के माध्यम से मैं ये बता दूं कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की कॉपी एक्चुअल में आने कैसे वाली है। जैसा कि आपने देखा होगा, नो डाउट 2019 का जो पेपर होगा वो पुराने सिलेबस के अकॉर्डिंगली होगा, लेकिन कॉपी या फॉर्मेट उन्होंने नया यहाँ पर ला लिया है, लाइनिंग वाला, ठीक है। और ये फॉर्मेट 2021 के बच्चे अगर देख रहे हैं तो उनको भी कॉपी सेम ऐसी ही मिलने वाली है। अब हम यहाँ पर आज पहले ये देखेंगे कि हमको कितनी लाइन मिल रही है या फिर इस पेज को कैसे आपको अटेम्प्ट करना है, किस रूप में आप आंसर लिखेंगे। और आने वाले नेक्स्ट answer writing में हम वहां पर रिटर्न, मतलब जो फॉर्मेट आप लिखेंगे उसके फॉर्म में answer writing का डिस्क्रिप्शन देखेंगे। कहने का तात्पर्य ये है कि जितने भी हमारे answer writing के टॉपिक आएंगे हम उसमें जितने डायमेंशन कवर कर सकते हैं, बच्चा नया नया तरीका जान सकते हैं आंसर को लिखने का, वो जानेंगे। तो आज पहले मैं आपको लिखना बताऊंगी, जो भी आज आप सीखेंगे बच्चों, तो जो आने वाले टॉपिक हैं टेस्ट के, जो मैं आपको Telegram चैनल पर, अ, टेस्ट पेपर प्रोवाइड करूंगी, आप उनको इस फॉर्मेट को, ये जो फॉर्मेट मैं आपको बताऊंगी उस फॉर्मेट को आप उस पर अप्लाई करिएगा और नेक्स्ट टेस्ट पेपर दीजिएगा। और नेक्स्ट में फिर हम एक नई answer writing का पैटर्न देखेंगे। ओके, अब बिना कोई देरी करते हुए हम स्टार्ट करते हैं अपने टेस्ट पेपर को पहले और उसके डायमेंशन को। जैसा कि आपने देखा होगा, कल के टॉपिक थे हमारे संधि, समास, विराम चिन्ह और वर्णमाला। 16 अक्टूबर के टॉपिक एक बार और रिपीट कर दे रही हूं, वर्णमाला, संधि, समास और विराम चिन्ह। तो आपको कहीं ना कहीं आज उसी के क्वेश्चन दिखने वाले हैं। नेक्स्ट टॉपिक आपको शेड्यूल में देख लेना है, वो शेड्यूल लास्ट वीडियो में भी डला हुआ है बच्चों, और Telegram चैनल पर भी वहां पर डला हुआ है। जिस किसी बच्चे ने Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram चैनल की लिंक दे दी गई है, आप वहां से भी इसका शेड्यूल प्राप्त कर सकते हैं। देखते हैं जो टॉपिक दिए थे, पहले तो मुझे ये बताइए जल्दी से कमेंट करके कि ये जो टॉपिक हैं वो हमारे सिलेबस के कौन से क्वेश्चन क्रमांक में आएंगे। जैसा कि ये तीनों ही टॉपिक एक से लेकर दस तक के क्वेश्चन में या नए सिलेबस के अकॉर्डिंगली एक से लेकर आठ तक के क्वेश्चन वहां पर होंगे। तो ये क्वेश्चन क्रमांक एक में आएगा जहां पर थ्री मार्कर आते हैं, और क्वेश्चन क्रमांक आठ में आएगा जहां पर अगेन थ्री मार्कर आते हैं उन्नीस के अकॉर्डिंगली। तो मतलब आज हम पैटर्न देखने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक और क्वेश्चन नंबर आठ का। अगर हम देखें तो mppsc मेंस की कॉपी बच्चों आपको जैसे स्क्रीन पर दिख रही है वैसी दिखाई देती है, जिसमें क्वेश्चन ऑलरेडी वहां पर टाइप होगा। उसके बाद आपको यहां पर चार लाइन मिलती हैं, उसके बाद अगला क्वेश्चन, उसके बाद चार लाइन। ठीक है, कुछ बच्चों ने देख भी लिया होगा ये कॉपी, कुछ ने नहीं देखा है तो सामने स्क्रीन पर दिख रही है। क्वेश्चन क्या कहेगा, क्वेश्चन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर एक में इन्होंने बोला है कि हम आपसे बीस लघुत्तरीय प्रश्न पूछेंगे। दो हज़ार उन्नीस के बच्चों के लिए बीस, दो हज़ार इक्कीस के बच्चों के लिए कितने, जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए कितने, पच्चीस। लेकिन मार्किंग कितनी, तीन अंक। ठीक है, तो 20 into three equal to sixty, तो यहां पर साठ अंक के प्रश्न इस फॉर्मेट में पूछे जाएंगे। दो हज़ार इक्कीस के बच्चों के लिए अंक हो जाएंगे पचहत्तर। ठीक है, अब हम इसको अटेम्प्ट कैसे करेंगे या इसमें लिखेंगे कैसे, तो इसके लिए हम अपने क्वेश्चन को देखते जाते हैं और जितने डायमेंशन इसके होंगे क्वेश्चन को लिखने के वो हम यहाँ पर सीखेंगे आज। और जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला, आपको जो भी डायमेंशन मैं यहाँ से बता रही हूँ बच्चों, उन डायमेंशन को आप नेक्स्ट टेस्ट में क्या करिए, अप्लाई करिए। और एक काम और करिएगा, Telegram चैनल पर आप जितना ज्यादा से ज्यादा अपना आंसर वहां पर डाल सके डालिएगा, ठीक है, ताकि मैं देख पाऊं कि जो मैंने सिखाया वो आपने अप्लाई किया कि नहीं किया। ठीक है, चलिए अब ये चीज समझ में आई आपको कि ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे, जो भी मार्कर मार्किंग सॉरी एग्जामिनर आपको देगा वो यहां पर वो लिखेंगे।
ठीक है। और आपको ना तो इस तरफ लिखना है हाशिए के, ना ही आपको हाशिए के इस तरफ कुछ लिखना है, ना ही ऊपर लिखना है, ना ही नीचे। मतलब जितना बॉक्स आपको दिया गया है, जितनी लाइन आपको दी गई है, आपको उसी में अपना क्वेश्चन पेपर को क्या करना है, अटेम्प्ट करना है। Got it? अब हमने कल के क्वेश्चन जो दिए थे उसमें से पहला क्वेश्चन था संयुक्त वर्ण को समझाइए। यही क्वेश्चन था, जैसे कि यहाँ पर भी है और स्क्रीन पे लिखा हुआ है, संयुक्त वर्ण को समझाइए। कैसे लिखा आपने ये? देखिए, प्रश्न था संयुक्त वर्ण। कई बच्चों ने यहाँ पर इसको समझा होगा संयुक्त स्वर, या किसी ने समझ लिया होगा संयुक्त व्यंजन, लेकिन प्रश्न पूछा था संयुक्त वर्ण को समझाइए, मतलब वर्ण में स्वर वर्ण भी आएंगे और व्यंजन वर्ण भी आएंगे। दो से तीन प्रकार से आप इसको लिख सकते हैं। पहले तो आप बता देते कि संयुक्त वर्ण क्या है अगर आप बताना चाहते तो, लेकिन अगर आप पहले में ही संयुक्त स्वर वर्ण भी बताना चाहते हैं और संयुक्त व्यंजन वर्ण भी, तो शायद आप उसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहां पर आप क्या लिख दें, संयुक्त वर्ण, ठीक है। उसके बाद में यहीं पर बता दें क्या, असमान वर्ण के मेल से बनने वाले, वर्ण के मेल से बने, और उसके बाद इसके दो डायमेंशन निकाल लीजिए। कौन कौन से संयुक्त स्वर, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। कौन कौन से संयुक्त व्यंजन, वो भी मुझे बताइए। तो एक तरफ ही आपने लिख दिया संयुक्त स्वर और एक तरफ संयुक्त व्यंजन। तो संयुक्त स्वरों की संख्या चार, ए, आई, ओ और औ। और संयुक्त व्यंजनों की संख्या, सॉरी, संयुक्त व्यंजनों की संख्या कौन कौन सी आ गई, छ, त्र, ज्ञ और श्र। अभी आज मैं आपको यहाँ लिख के बता रही हूँ तो थोड़ा बहुत आपको यहाँ पर आ, मैसी मैसी सा लग रहा होगा। नेक्स्ट वाला जो हम यहाँ पर सीखेंगे लिखना, उसमें मैं आपको रिटर्न, हैंड रिटर्न भी आपको नोट्स प्रोवाइड करूंगी आंसर के फॉर्मेट मतलब, और टाइप भी आपको हम नेक्स्ट जो स्लाइड या नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें टाइप के फॉर्मेट में भी answer writing का डिस्कशन करेंगे बच्चों, ठीक है। तो आपने देखा हमने संयुक्त वर्ण को दोनों डायमेंशन के अकॉर्डिंगली बताया कि दो असमान स्वर वर्णों के मेल से मिलकर बनते हैं, उन्हें हम संयुक्त वर्ण कहते हैं। ये स्वर और व्यंजन दोनों हो सकते हैं, दोनों चार चार।
अगर किसी बच्चे को लगता है ऐसा नहीं बताना तो एक लाइन में आप यहाँ पर क्या लिख दीजिए, संयुक्त स्वर, एक लाइन में संयुक्त व्यंजन, और दोनों काय से मिलकर बने हैं वो भी बता सकते हैं। तो एक से दो फॉर्मेट एक क्वेश्चन को लिखने के हो सकते हैं, जरूरी नहीं है आप ऐसा लिखें, ठीक है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर ये भी बता सकते हैं कि ये आ प्लस ई से मिलकर बना है, ये आ प्लस ए से मिलकर बना है, ये आ प्लस ऊ से मिलकर बना है, ये आ प्लस ओ से, तो रिप्रेजेंटेशन कुछ और बन जाएगा, ठीक है। लेकिन बहुत ज्यादा कॉपी को मैसी से नहीं करना है, जो पूछा है वही आप आंसर में अपने लिखेंगे। गॉट इट? तो आई होप पहला प्रश्न समझ में आया होगा, संयुक्त वर्ण को कैसे अटेम्प्ट करना है और कैसे कहते हैं। नेक्स्ट बोलता है अनुनासिक और अनुस्वार में अंतर। अब देखिए चार लाइन है, कई बारी हमको ये समझ में नहीं आता हम अंतर को अटेम्प्ट कैसे करें, तो आप अंतर को बॉक्स फॉर्म में अटेम्प्ट करें तो अच्छा लगता है, लेकिन बॉक्स फॉर्म में अंतर, अंतर को अटेम्प्ट हम तब करें जब हमको तीन अंतर अच्छे से आ रहे हैं। लेकिन फिर टास्क आप देखिएगा, आप अगर आप बॉक्स बना लेंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा ऐसे, तो बॉक्स अगर आप बनाते हैं तो मुझे एक बात बताइए, अगर मैंने यहाँ पर लिख दिया अनुनासिक और यहाँ पर अनुस्वार, तो बॉक्स में लिखने के लिए तो दो ही बचे, बॉक्स में लिखने के लिए तो दो ही टॉपिक बचे यहाँ पर, ये देखिए। फिर कैसे बनाए, क्यों ना कुछ ऐसा किया जाए कि बॉक्स को ऐसा पलटा लिया जाए इस तरीके से, तो तीन अंतर आ जाएंगे। देखिए कैसे, और बॉक्स फॉर्म में भी हो जाएगा। ये सबसे ज्यादा क्लास प्रोग्राम में भी बच्चे मुझसे पूछते हैं, मैम बॉक्स में तीन अंतर लिखने में तो चार लाइन बचती ही नहीं। देखिए कैसे लिखेंगे। यहां पर आपने लिखा क्या, जिसमें अंतर दिया गया या शब्द, किस शब्द में अंतर दिया गया है? पहला है अनुनासिक, दूसरा है अनुस्वार, यही अंतर दिया है बेटा, इन्हीं में अंतर दिया है। अब तीन क्या, आप चार अंतर लिख सकते हैं। देखिए कैसे लाइन बनी हुई है ऑलरेडी, लेकिन तो भी मैं आपको ड्रॉ करके बताती हूं। देखिए पहला अंतर आप उसका उच्चारण बता दें, उच्चारण के आधार पर, या जिसको आप परिभाषा के रूप में भी लिख सकते हैं, ठीक है। दूसरा आप बता दीजिए इसका प्रतीक चिन्ह या फिर चिन्ह, और तीसरा आप इसका क्या कर दीजिए, उदाहरण बता दीजिए। अगर आपको चार अंतर लिखने भी आया तो आप लिख सकते हो इसमें, है ना मजे की ट्रिक। तो अब अनुनासिक का उच्चारण कहां से होता है? वे वर्ण जो नाक और मुंह दोनों की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें आप क्या कहते हैं, अनुनासिक। पढ़ाना आपने। इसके लिए वर्ण के ऊपर कुछ इस तरीके का प्रतीक चिन्ह आपको दिखाई देगा। इसका उदाहरण अगर मैं देखूं तो आंख, ठीक। अनुस्वार वे वर्ण जो केवल नाक की मदद से बोले जाते हैं उन्हें अनुस्वार कहा जाता है। इसका प्रतीक चिन्ह केवल ये बिंदी। ठीक है, अगर इसका उदाहरण देखूं तो अंक, अंकुर या फिर और भी ऐसे वर्ण जिनके ऊपर ये बिंदी आ रही है। तो क्या आप मुझे बताइए, एक भी लाइन इधर उधर गई और तीन अंतर हो गए? थी ना मजेदार ट्रिक। ठीक है, अंतर लिखने की बॉक्स फॉर्म में भी हो गया और लाइन भी ऊपर नीचे नहीं गई और तीन अंतर भी हो गए। Got it. Next अगर मैं बात करूं तो शब्द को परिभाषित करें, प्रश्न आया। ये शब्द क्या होते हैं? जैसे अगर आप देखें तो आपने, आपको लग रहा होगा कि शब्द का टॉपिक तो अलग है, यहाँ क्यों पूछ लिया, लेकिन जिस किसी भी बच्चे ने मेरी वर्णमाला की क्लास देखी है तो मैंने वर्णमाला में ही शब्द के कॉन्सेप्ट आपको कुछ थोड़े बहुत बताए थे। यही रीजन है कि आज के टॉपिक में मैंने शब्द की डेफिनेशन यहाँ पर आपसे पूछी है। अब ये क्या बोलते हैं कि शब्द को परिभाषित करिए, मतलब आपको देना है शब्द की परिभाषा। दो अलग-अलग फॉर्मेट गए तो आप थर्ड फॉर्मेट बिल्कुल सिंपल ला लीजिए शब्द की परिभाषा में कि जब दो या दो से अधिक, या सिंपल लिख लीजिए, दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक समूह को या सार्थक समूह शब्द है। अब देखिए, आपको बहुत ज्यादा लाइन को नहीं भरना है कि आप बिल्कुल यहाँ पर क्या कर रहे हैं, इतना ज्यादा लिख रहे हैं कि वे वर्ण जो दो या दो से अधिक वर्णों के मेल से बनते हैं और जिनका एक निश्चित अर्थ निकलता है उसे शब्द कहते हैं। इतनी लंबी लाइन लिखने से अच्छा है आप कम शब्दों में अपनी बातों को रखें। जहां आप सरल वाक्य बोल रहे हैं वहां पर आप संयुक्त या मिश्रित वाक्यों का प्रयोग करें। पुछल्लों को हटाएं। पुछल्ले मतलब लास्ट में जब आप लिखते हैं कि ये वर्ण शब्द कहलाते हैं, इसे शब्द बोला जाता है, ऐसी चीज आपको नहीं यूज करनी है थ्री मार्कर में, क्योंकि हमारे पास इतना स्पेस नहीं है। अगर आपने विराम चिन्ह पढ़ा होगा तो मैंने बोला इन पुछल्लों को हटाकर आप पूर्ण विराम लगा दें तो भी आपका ये वाक्य कंप्लीट माना जाता है। विराम चिन्ह जब सिलेबस में है तो इनका उपयोग किया जाए ना, ठीक है। अब ये हो गया उदाहरण। आप यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट में बता दीजिए शब्दों के जो भी आपको लिखना है, ठीक है, जैसे चांद, मकान, घर आदि। अगर आप चाहें उदाहरण लास्ट में लिख दें, प्रकार लिख दीजिए, शब्दों के बहुत सारे प्रकार होते हैं, उसमें से एक बता दीजिए, सार्थक शब्द और निरर्थक शब्द, या फिर उत्पत्ति के आधार पर बता दीजिए, ठीक है। जो भी आपको पैटर्न लगता है आप यूज कर सकते हैं, कोई भी तीन पॉइंट्स में इसका उत्तर आप ले जा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं आप लोगों को पेन विजिबल है, ठीक है, एक बारी मुझे बता दीजिएगा, अदरवाइज मैं कोई दूसरे कलर का पेन यूज कर लेती हूँ। आई थिंक मुझे ऐसा लग रहा है पेन बहुत ज्यादा विजिबल नहीं है, तो मैं रेड कलर के पेन का यूज यहाँ पर कर ले रही हूँ। लेकिन आपको mppsc mains में या तो ब्लू या तो ब्लैक, ठीक है, बॉल पॉइंट पेन से ही एग्जाम देना है, गॉट इट, ठीक है। एक बारी मैं कोई डार्क कलर का पेन देख ले रही हूँ, या फिर मैं ब्लैक ही ले लेती हूँ, ठीक है। ब्लैक आई थिंक आपको विजिबल होगा। नेक्स्ट आ रहा है कंठ व तालु से उच्चारित होने वाली ध्वनियां लिखें। मतलब वर्णमाला में आपने उच्चारण स्थान के आधार पर वर्णों को बांटा था, ठीक है। स्वर वर्णों का भी उच्चारण स्थान देखा था, व्यंजन वर्णों का भी उच्चारण स्थान देखा था। तो अगर हम इसमें देखें तो ऐसे कौन से वर्ण हैं जो कंठ और तालु दोनों की मदद से एक साथ बोले जाते हैं, तो वो हैं दो। तो आप सिंपल लिख दीजिए वर्ण बराबर दो बराबर कौन कौन से यहाँ पर ए और ऐ, यही दो वर्ण हैं जो कंठ और तालु दोनों की सहायता से बोले जाते हैं। अब आपके मन में आ रहा होगा कि हम इसको, ये तो इतना भरा भरा आया, ये दो वर्ण, जी हाँ, तो जितना उसने पूछा है आप उतना ही यहाँ पर उसको आंसर दीजिए। बहुत ज्यादा या बहुत ज्यादा कम आपको नहीं लिखना है और बहुत ही ज्यादा भर भर के भी नहीं लिखना है, टू द पॉइंट आंसर लिखेंगे अच्छा रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था बच्चों यहाँ पर, संधि करने के कोई तीन नियम लिखिए, ठीक है। अगर मैं संधि के नियमों की बात करूं, मैंने यहाँ किसी संधि के नहीं, ऑल ओवर स्वर हो, व्यंजन हो या विसर्ग संधि हो, कोई भी संधि जब आप तोड़ते हैं या जोड़ते हैं तो उनके लिए आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना जरूरी होता है या कौन-कौन से नियम होते हैं। तो आपने जैसे कोई भी तीन नियम, मैंने आपको क्लास में पांच से छह नियम बताए हैं, कोई भी तीन नियम आप लिख सकते हैं जिस भी फॉर्मेट में। देखिए हर क्वेश्चन में अलग-अलग फॉर्मेट दीजिए। लास्ट को आपने ऐसा लिख लिया, इसको थोड़ा सा ऐसा, अ, लाइन बनाकर लिख लीजिए। पहला नियम कहता है कि संधि के लिए वर्णों के मध्य या वर्णों के मध्य विकार या परिवर्तन होना जरूरी है। जैसे बता दें, आ प्लस ए मिलकर क्या बनेगा, आए, ठीक है, या कोई भी विकार। दूसरा अगर मैं बताऊं तो जब संधि तोड़ी जाती है तो ये देखा जाता है कि संधि तत्सम शब्दों में या संधि का शब्द तत्सम शब्द है या नहीं। एक सेकेंड रुकिएगा, तत्सम शब्द हो, संधि का शब्द कैसा शब्द हो, तत्सम शब्द हो। नो डाउट अगर आपने लूसेंट पढ़ा होगा तो उसके पीछे आपने नियम देखा होगा हिंदी के शब्दों में संधि। लेकिन हम अगर देखें तो जब संधि की उत्पत्ति हुई थी या शब्द रचना में संधि को नियम के रूप में इंक्लूड किया गया था, तो संधि के यहाँ पर साफ साफ नियमों में से एक नियम स्पष्ट है कि संधि हमेशा तत्सम शब्दों में ही होती है। ठीक है, तो इसीलिए हमने ये नियम लिखा है। नो डाउट कुछ बुक्स में हिंदी में संधि और हिंदी में भी संधि दी गई है। ठीक है, तो हम अभी उसको थोड़ी देर के लिए नेग्लेक्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तीसरा नियम, तो जो वर्ण विच्छेद किए गए हैं, मतलब संधि तोड़ी गई है और संधि जुड़ी है, मतलब संधि शब्द और संधि विच्छेद करने पर दोनों का ही अर्थ क्या निकले, समान हो। दोनों का अर्थ कैसा हो, समान हो। तो ये कुछ नियम थे। और भी नियम आपने देखे थे कि संधि के लिए दो पद और दो पद के प्रथम पद का अंतिम वर्ण और द्वितीय पद के प्रथम वर्ण का मेल होता है। ठीक है, तो और भी नियम आप इसमें से लिख सकते हैं। तीन लिखना था, हमने तीन महत्वपूर्ण नियम यहाँ पर लिख दिए। ठीक है, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो इन्होंने बोला दीर्घ स्वर संधि किसे कहते हैं, बताइए। तो जैसा कि आपने देखा था कि दीर्घ स्वर संधि वह संधि है जिसमें क्या होता है, आप देखिए क्या बोला, किसे कहते हैं, तो डायरेक्ट आप चालू हो जाइए यहां पर। क्या, जब प्रथम पद के अंत में क्या आ जाए, आ या आ आ जाए, या फिर इसके अलावा क्या आ जाए, ई या ई आ जाए, या फिर क्या आ जाए, उ या उ आ जाए। और द्वितीय पद में, द्वितीय पद के अंत में, सॉरी द्वितीय पद के प्रारंभ में, अंत में नहीं, द्वितीय पद के प्रारंभ में क्या आ जाए, सेम यही चीज, अ या आ, ई या ई, उ या उ आ जाए, तो क्रमशः क्या विकार उत्पन्न होता है, बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ा ऊ नामक विकार उत्पन्न होता है। विकार उत्पन्न होता है। ठीक है, उसे स्वर संधि कहते हैं या उसे दीर्घ संधि कहते हैं या उसे ये संधि कहते हैं। अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया आपको फिलर्स या लास्ट में पुछल्ले यूज नहीं करने हैं। आपने पूर्ण विराम लगा दिया, आपका काम हो गया। अभी भी आपके पास एक लाइन बाकी है, आप अगली लाइन में यहाँ पर क्या लिख दीजिए, उदाहरण। जैसे अब दीर्घ स्वर संधि का कोई भी आप यहाँ पर उदाहरण लिख दीजिए, जैसे विद्या धन आलय बराबर विद्यालय। ठीक है, जैसे कि अगर आप देखेंगे इस चीज को हमने पूरा इरेज कर दिया, दो मिनट रुकिएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा मैंने, विद्याधन, इस बात को मैं यहाँ पर लिख दे रही हूँ, नेक्स्ट लाइन आपके पास कॉपी में रहेगी बच्चों, ठीक है। विद्या धन आलय बराबर विद्यालय, ठीक है। और जहां पर भी विकार उत्पन्न हुआ है कि आ प्लस आ मिलकर वहां पर बड़ा आ बना है, ये आप उस चीज में बता दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्राणत्व के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण बताइए, ठीक है। आपने जैसा कि क्लास में देखा होगा कि प्राणों के आधार पर व्यंजनों को दो भागों में बांटा गया है, कौन कौन से? तो यहां पर अगर आप देखें कि प्राणत्व के आधार पर जो व्यंजन है उनको हमने दो भागों में बांटा है, कौन कौन से जल्दी से बताएं, अल्प प्राण व्यंजन और महाप्राण व्यंजन। तो रिप्रेजेंटेशन अगेन आप ऐसा कर दें, महाप्राण व्यंजन। अल्प प्राण व्यंजन में वो व्यंजन होते हैं जो प्रत्येक स्पर्शी व्यंजन के कौन से व्यंजन होते हैं, प्रथम, तृतीय और पंचम वर्ग के वर्ण होते हैं, और इसके साथ साथ चारों अंतस्थ व्यंजन। जल्दी से कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए अंतस्थ व्यंजन कौन कौन से हैं? चार, य, र, ल, व, ये यहाँ पर अल्प प्राण व्यंजन कहलाते हैं। महाप्राण व्यंजन में प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण और इसके साथ साथ संघर्षी व्यंजन आएंगे। जल्दी बताइए संघर्षी व्यंजन किसे कहते हैं, या फिर इसका दूसरा नाम क्या है, ऊष्मी व्यंजन। स, श, श और ह यहाँ पर क्या है, संघर्षी व्यंजन है। तो रिप्रेजेंटेशन आपने देखा, आप चाहते तो एक एक लाइन में भी लिख सकते थे, लेकिन अच्छा लगता है आप नए नए रिप्रेजेंटेशन वहां पर दें, ठीक है। नेक्स्ट, समस्त पद को परिभाषित करिए। आपने अगर समास की क्लास में देखा होगा तो हमने समासिक पद या समस्त पद की परिभाषा देखी थी। ये क्या होता है, तो आपने देखा होगा कि जब आप जो भी पद है, प्रथम पद और द्वितीय पद को मिलाकर जो नया पद बनाते हैं, या मैं यूं बोलूं कि जब समास में आप प्रथम पद और द्वितीय पद को मिलाकर, तो आप पहले लाइन क्या लिख दीजिए कि जब प्रथम पद व द्वितीय पद के मेल से जो पद बनता है उसे समस्त पद कहते हैं। ये आप एक लाइन में लिख देंगे। जैसे उदाहरण के लिए आपने यहां पर बता दिया कि कोई भी समास का उदाहरण लिख दीजिए, ठीक है, पंचानन। तो आप ये वाले चीज के नीचे ऐसा एरोन बना दीजिए कि ये समस्त पद है, और इसमें कौन से दो पद हैं? तो पंच धन आनन, प्रथम और द्वितीय पद, ये प्रथम पद, ये द्वितीय पद, और उसको यहाँ पर तोड़ा हुआ शब्द पंच है आनन जिसके, अर्थात, ठीक है, ऐसे करके। तो आप ना वहां पर ये वाले, आप इसको तोड़े या ना तोड़े, लेकिन हमारा समस्त पद ये कहलाता है। तो आपको इसके नीचे एरो बनाकर लिख देना है कि हमारा समस्त पद ये है। अगर आपको लग रहा है ऐसा नहीं तो आप किसी और तरीके से भी इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, लेकिन मैं ये बोलूंगी कि नए नए तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं तो थोड़ा ज्यादा अच्छा लगता है। नेक्स्ट अगर मैं देखूं तो मैं बात कर रही हूं किसकी, रेड पेन ले लूं अगर आप इजाजत दें तो, द्वंद्व समास, ठीक है। द्वंद्व समास की अगर मैं बात करूं तो पहले इसने सिंपल शब्द, देखिए अकेला शब्द दे दिया द्वंद्व समास, किसे कहते हैं, नियम लिखे, प्रकार लिखे, कुछ भी नहीं पूछा। तो आपके ऊपर है कि आप इसको कौन से तीन डायमेंशन या कौन से तीन पॉइंट्स देना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब मैंने पहले तो लिख दिया इसकी परिभाषा, क्या लिखा कि वह समास जिसके दोनों ही पद क्या होते हैं, जिसके दोनों पद क्या हो, प्रधान हो, बस। अब कोई पुछलना नहीं कि उसे द्वंद्व समास कहते हैं, छोड़ दीजिए उस चीज को, ठीक है। देखें अगला उदाहरण लिख दीजिए आप कोई भी, ठीक है, या फिर यहां पर प्रकार लिख दीजिए और उदाहरण बाद में लिख दीजिए, नहीं तो एक और रिप्रेजेंटेशन, प्रकार और उदाहरण क्या एक साथ लिख सकते हैं? देखिए कैसे, यहां पर बता दीजिए प्रकार, ठीक है, कौन कौन से प्रकार होते हैं जल्दी से बताइए। इतरेतर, वैकल्पिक द्वंद्व समास और समाहार द्वंद्व समास। इतरेतर का उदाहरण इसके सामने, वैकल्पिक का उदाहरण इसके सामने, समाहार का इस उदाहरण इसके सामने। इतरेतर की अगर मैं बात करूं तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर क्या, माता और पिता बराबर माता पिता, ठीक है। वैकल्पिक का बात कर लो तो आप ठंडा गरम, ठंडा या गरम, ठीक है। समाहार की बात कर लो तो रोटी वोटी, तो रोटी इत्यादि, रोटी वगैरह या रोटी आदि। तो आप यहाँ पर उसको इतना स्पेस है तो उसको यहाँ पर उदाहरण भी दे सकते हैं इस स्पेस पे। तो ये दो प्रकार का आपने रिप्रेजेंटेशन देखा इस वाले में, गॉट it. नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो ये बोल रहा है विराम चिन्हों का महत्व बताएं। विराम चिन्हों का क्या महत्व, तो आपको प्रश्न आ रहा होगा कि मैं यहाँ पर क्या विराम चिन्हों को पहले बताऊं, डायरेक्ट पूछा है बच्चों महत्व, तो आप डायरेक्ट हिट कर दीजिए महत्व में विराम चिन्हों का। अगर मैं बात करूं यहां पर विराम चिन्हों के महत्व में तो डायरेक्ट आप एक एक दो दो करके महत्व लिख दीजिए। फर्स्ट क्या महत्व हो जाएगा? अगर मैं बात करूं तो भाषा में, या और इनहेंस कर दें, लिखित भाषा में, लिखित भाषा में भाव अभिव्यक्ति स्पष्टतः हो जाती है, या भाव अभिव्यक्ति क्या हो जाती है, स्पष्ट या सरल हो जाती है। ठीक है, भाषा में रोचकता आ जाती है। ठीक है, विराम चिन्हों की मदद से भाषा में स्पष्टता आ जाती है। ठीक है, जो विराम चिन्हों की मदद से आप यहाँ पर ये भी बता सकते हैं कि ये बड़े-बड़े वाक्यों को छोटा करके भी लिख सकते हैं। तो आप जैसे बड़े वाक्य हैं उनको छोटा करने के लिए भी ये क्या होते हैं, प्रयोग में लाए जाते हैं। उदाहरण के लिए लाघव या फिर और भी। अगर कोई वाक्य में लिखने के दौरान कोई त्रुटिवश कोई शब्द छूट जाए तो उसको लिखने के लिए भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। विराम चिन्हों का हंसपद या त्रुटिबोधक शब्द आपने देखा होगा। ठीक है, नेक्स्ट अगर प्रश्न की बात करूं तो अगला प्रश्न हमने दिए थे पंडित कामता प्रसाद गुरु। ठीक है, अब पंडित कामता प्रसाद गुरु मैंने यहाँ पर क्यों लिया, क्योंकि अगर आपने देखा होगा तो हिंदी पढ़ते टाइम पे पंडित कामता प्रसाद गुरु जी का नाम आपने बहुत सारी जगह देखा होगा, चाहे तो किसी परिभाषा में, चाहे तो वर्णमाला के स्टार्टिंग में। अब ये कैसे लिखा जाएगा, तो क्या हम इसमें पहला ही पॉइंट ये लिखें कि उनने हिंदी के लिए क्या किया है, या फिर जब किसी का नाम आता है, जैसे mppsc ने इसके पहले सुभद्रा कुमारी चौहान या ये सब नाम पूछ चुके हैं, ठीक है, तो आप इन नामों को कैसे लिखेंगे, मतलब पहले आपको इनके बारे में कुछ बताना पड़ेगा। तो फर्स्ट लाइन आप ये लिख सकते हैं, यदि आपको याद है तो, कि पंडित कामता प्रसाद गुरु कहाँ से संबंधित हैं। ठीक है, तो अब ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि पंडित कामता प्रसाद गुरु जी का संबंध मध्य प्रदेश से है। मध्य प्रदेश के कौन से जिले में इनका जन्म हुआ और कहाँ से मृत-, कहाँ मृत्यु हुई या किन दो जिलों से संबंधित है, तो इनका जन्म यहाँ पर सागर जिले में हुआ और इनकी मृत्यु यहाँ पर कहाँ हुई, जबलपुर में हुई। ठीक है, अब अगर मैं बात करूं तो इन्होंने क्या किया, अब जन्म के बाद या मध्य प्रदेश से जहां इनका संबंध है उसके बाद हम बात करते हैं इनके कार्यों की। क्या कार्य किया, तो इन्होंने हिंदी व्याकरण के लिए योगदान दिया या हिंदी व्याकरण की क्या करी, उन्होंने रचना करी या नियम बताए। यही रीजन है कि इनको हिंदी का पाणिनि कहा जाता है।
आप जैसे कि जानते होंगे बच्चे कि पाणिनि यहाँ पर संस्कृत व्याकरणाचार्य है, सेम वैसे ही हिंदी के लिए अमूल चूल योगदान देने वाले व्यक्ति कौन है? पंडित कामता प्रसाद गुरुजी। यही रीजन है कि उनको हिंदी के पाणिनि के रूप में जाना जाता है। अगर मैं बात करूं इनकी रचनाएं तो जैसे सत्य, प्रेम, हिंदुस्तानी शिष्टाचार या भौमासुर वध, ऐसी इनकी बहुत सारी रचनाएं या कृतियां हैं। आप उनको भी क्लासिफाई करके यहाँ पर लिख सकते हैं कि कौन सी कृति या कौन सी विधा कौन सी है और उसका नाम लिखकर भी, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए आपने उनके जन्म के बारे में भी बता दिया, उनने क्या किया वो भी बता दिया और उनकी दो तीन रचनाएं भी बता दी। तो कोशिश करिए कि जब भी किसी का नाम आता है आप उसको इस फॉर्मेट में ले जाइए, ठीक है। पहले उसके बारे में बताइए, फिर वो क्यों फेमस है, उसने क्या काम किया हिंदी से रिलेटेड या जिस भी सब्जेक्ट से रिलेटेड वो बताइए, और उससे संबंधित एक और अन्य तथ्य जो आपको याद है, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो अगला प्रश्न है बच्चों अयोगवाह। अगर आपने देखा होगा हिंदी वर्णमाला में इनिशियली पहले हम उसको दो ही भागों में बांटकर पढ़ते थे, स्वर या व्यंजन। लेकिन बाद में आपको पता चला कि ऐसे दो शब्द, सॉरी दो वर्ण हैं जो स्वर की परिभाषा में भी फिट नहीं हो रहे थे और व्यंजन की परिभाषा में भी फिट नहीं हो रहे थे। तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए या गूगल पर सर्च करके बताइए कि कौन से व्यक्ति ने अयोगवाह को अयोगवाह नाम दिया है। और अगर आप अपने आंसर में ये चीज लिखेंगे तो आपके आंसर में चार चांद लग जाएगी, ठीक है। तो आप वो मुझे कमेंट करके बताएंगे, नहीं बनता है तो मुझे टेक्स्ट करिए, मैं आपको बताऊंगी कि वो व्यक्ति कौन है। तो आपने देखा कि स्वर और व्यंजन पे किन्हीं वर्णों की परिभाषा नहीं बैठ रही थी, तो हमने वर्णमाला के तृतीय भेद के रूप में अयोगवाह को लेकर आया और उसकी डेफिनेशन यहाँ पर उन, उस व्यक्ति ने जो आप मुझे कमेंट करके बताने वाले हैं उन्होंने दी क्या कि वे वर्ण जो ना तो क्या है, वे वर्ण जो ना तो स्वर हैं, ना तो स्वर हैं और ना ही व्यंजन, ना ही व्यंजन, अपितु स्वर भी है, स्वर भी है और व्यंजन भी। अब अगेन कोई पुछल्ले नहीं, उसे अयोगवाह कहते हैं, नहीं मत लिखिए, स्पेस बचाइए, ठीक है। कितनी संख्या है इनकी? दो। कौन कौन सी? अम और आहा। और अच्छा रिप्रेजेंटेशन करना चाहते हैं तो अम का नाम लिख दीजिए अनुस्वार, आहा का नाम लिख दीजिए इसी लाइन में विसर्ग, ठीक है। और एक एक उदाहरण लिख दीजिए इसके।
अम वाला उदाहरण और आहा वाला उदाहरण, जैसे अंकुर, आहा वाला उदाहरण लिख दीजिए प्रातः। ठीक है, तो ये आपका पूरा पूरा उत्तर हुआ किसका, अयोगवाह को। I hope representation समझ में आ रहा होगा बच्चों। नेक्स्ट हमने बात करी स्वर और व्यंजन में अंतर। अगेन अंतर का एक फॉर्मेट मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में बताया, इसको भी उसी फॉर्मेट में ले जाइए, लेकिन वो फॉर्मेट आपको तब बनाना है जब आप तीन अंतर देने में कैपेबल हैं या आपको याद आ रहा है। ठीक है, यदि किसी कारणवश आपको तीन अंतर याद नहीं आ रहे हैं तो अपनी गलती छुपाओ। ठीक है, कैसे? स्वर और व्यंजन को इसी फॉर्म में लिख दीजिए, बस स्वर साइड हेडिंग उसको लिख दीजिए, व्यंजन साइड हेडिंग उसको लिख दीजिए। अब इसमें आप एक या दो पॉइंट भी लिखोगे तो सामने वाले को वो हाईलाइट होके नहीं दिखेगा और नंबर आपको शायद तीन में से तीन मिल जाए। ठीक है, और अगर आपको तीन पॉइंट बन रहे हैं तो सेम वही चीज यहाँ पर बताइए, अंतर आप किसमें बता रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल आप अंतर बता रहे हैं किन दो चीजों में, स्वर में और व्यंजन में। ठीक है, फर्स्ट स्वर सेकंड व्यंजन। क्या अंतर बता रहे हैं? पहले तो परिभाषा बता रहे हैं, परिभाषा के बाद आप क्या बता देंगे, जो भी आपको तीन अंतर वहां पर याद आ जाए वो बता दीजिएगा। ठीक है, परिभाषा के बाद आप बता दीजिए उनकी मानक संख्या। ठीक है, क्योंकि अलग-अलग हिंदी वेत्ताओं ने अलग-अलग संख्याएं इसकी व्याख्यायित की है या काल अनुसार इनकी संख्याएं अलग-अलग घटती या बढ़ती गई हैं। ठीक है, और उसके बाद इनके उदाहरण बता दीजिए, या उदाहरण नहीं याद आ रहे तो प्रकार बता दीजिए, या क्लासिफिकेशन वर्गीकरण बता दीजिए, जो भी तीन आपको पॉइंट लगता है। स्वर की परिभाषा वे या डायरेक्ट लिखिए, स्वतंत्र रूप से क्या होते हैं, बोले जाएं, बस। और व्यंजन स्वरों की सहायता से बोले जाएं। संख्या व्यंजन की मानक 11, स्वर की 33, या अगर आपको और बताना है तो 35 वाला द्विगुण को ऐड करके भी ब्रैकेट में लिख सकते हैं। उदाहरण अ, आ, ई, ई, इसके क, ख, ग, या अगर आप इसका क्लासिफिकेशन लिखना चाहते हैं तो वो भी लिख सकते हैं, लेकिन अच्छा लगेगा जो कम शब्दों में आ रहा है वो आप लिख दीजिए। तो तीन अंतर हो गए, नहीं बन रहे हैं तीन तो आप साइड हेडिंग वाइज इस चीज को लिखिए। Got it? Next question, वर्णमाला किसे कहते हैं? अगर मैं बात करूं वर्णमाला की तो अब ये डेफिनेशन वाइज आएगा, तीन पॉइंट। वर्णमाला वर्णों का व्यवस्थित क्रम या फिर समूह ही क्या है? वर्णमाला है। ठीक है, अगर मैं बात करूं इसकी संख्या की तो वैज्ञानिकी तकनीकी शब्दावली आयोग द्वारा वर्णमाला में शब्दों की संख्या कितनी निर्धारित की गई है? जल्दी से बताएं, बावन। और उसके बाद वर्गीकरण, किन तीन भागों में वर्णमाला को बांटा गया है? तो स्वर, व्यंजन और अयोगवाह। हो गया, संख्या भी वर्णों की, परिभाषा भी और उसका वर्गीकरण भी। ये तीन पॉइंट वहां याद ना आए तो कोई और तीन पॉइंट में आपको उसको लिख देना है। क्वेश्चन वन का लास्ट क्वेश्चन, क्या किन्हीं तीन विराम चिन्हों को बताइए। अब देखिए, इन्होंने आपने जब मैंने आपको विराम चिन्ह पढ़ाया है क्लास प्रोग्राम वाले बच्चों को जैसे याद होगा कि विराम चिन्हों को हमने दो प्रकार से देखा, कैसे? मुख्य विराम चिन्ह और गौण विराम चिन्ह। ठीक है, तो यहाँ पर आपको साफ साफ बोल रहा है किन्हीं तीन, तो आपको अगर ऐसा लग रहा है वो क्लास वाली चीज याद आ रही है कि विराम चिन्ह आप लिख रहे हैं तो आप उसी में से किसी को मुख्य करके लिख दीजिए, दो मुख्य लिख दीजिए। कैसे दो? एक, दो, ऐसे करके मुख्य, और एक गौण विराम चिन्ह लिख दीजिए तीसरा। तो आपने उसको क्या कर दिया, तीन विराम चिन्ह तो बताए, लेकिन देखिए विराम चिन्ह का क्लासिफिकेशन भी बता दिया। नहीं आ रहे हैं उस टाइम पे, एट अ टाइम याद नहीं आता है, दूसरा रिप्रेजेंटेशन डायरेक्ट एक दो तीन करके तीन विराम चिन्ह लिख दीजिए, चाहे मुख्य हो चाहे गौण, उससे आपको लेना देना नहीं। कौन से तीन? तो स्टार्टिंग के ही तीन लिख दीजिए। पूर्ण विराम कब प्रयोग में लाया जाता है वो भी थोड़ा सा बता दीजिएगा। ठीक है, अल्प विराम और अर्ध विराम या लाघव, जो भी आप लिखना चाहें, लाघव चिन्ह। पूर्ण विराम चिन्ह वाक्य समाप्ति पर, ठीक है, अल्प विराम चिन्ह अल्प रुकने हेतु, क्योंकि अब आप ये यहाँ पर पूरा लिखने गए कि इससे ज्यादा इससे कम समय के लिए तो स्पेस कम जाए लग जाएगा। लाघव चिन्ह लघुकरण हेतु, ठीक है, पूरी डेफिनेशन नहीं लिखना है क्योंकि उदाहरण भी तो लिखने हैं। अब पूर्ण विराम में लिख दीजिए, जैसे मैं भारतीय हूं। अब आप लिखोगे मैं भारत का नागरिक हूं, पूर्ण विराम, स्पेस ज्यादा लगेगी तो छोटे से कोई वाक्य को लिखिए। अल्प विराम अगर मैं बात करूं तो नहीं लिख पा रहे हो तो इसका, क्योंकि अब इसके लिए सॉरी इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वाक्य लंबा लिखना पड़ेगा। तो आप ये कर सकते हैं कि कोई छोटे विराम चिन्ह का प्रयोग यहाँ पर कर लें, या फिर ये कर सकते हैं कि उसका चिन्ह बस लिख दीजिए। लेकिन अब साफ-साफ बोला उदाहरण सहित लिखिए तो आपको उदाहरण लिखना ही पड़ेगा। तो आप समझ रहे हैं कि जब आप क्वेश्चन के आंसर को लिख रहे हैं उसके पहले एक सेकंड के लिए सोच लें कि क्या ये तीनों पॉइंट्स मेरी एक लाइन में आ जाएंगे, क्योंकि बच्चों अगर वहां पर जैसे अभी मेरे पास तो, अ, जगह है तो मैं यहाँ इरेज कर ले रही हूँ, लेकिन मेंस की कॉपी में सिचुएशन ये बनने वाली है कि अगर आपने कोई चीज को एक बार लिख दी तो आप पेंसिल से नहीं लिख रहे, पेन से लिख रहे हैं, आपको वो काटना ही पड़ेगा। चलिए आपने काट तो दिया, लेकिन आपको उसको लिखने के लिए फिर जगह नहीं मिलेगी, उतनी ही है। तो एक सेकेंड रुक कर सोच लें कि मैं इस आंसर को कैसे लिखूंगा, और खासकर पेपर नंबर 5 में तो सोच ही लीजिए। क्यों सोच लीजिए? क्योंकि बहुत टाइम है, सिलेबस कम है, टाइम बहुत ज्यादा भरपूर, बहुत ज्यादा तो नहीं बोलूंगी, लेकिन टाइम का सदुपयोग करिए, ठीक है। सही सही से क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। कई बारी बच्चे ऐसे करते हैं, मैं पूछती हूँ जब कि मैम हिंदी का पेपर तो बहुत जल्दी हो गया था, आधे घंटे फिर हम बैठे रहे, तो आधे घंटे बैठना नहीं है, ऐसी गलती ना हो, इसलिए पेपर को करने से पहले एक या दो सेकेंड सोच लें, ठीक है। तो आप ये चाह, अ, मतलब यहाँ पर कर सकते हैं कि इसकी जगह आप क्या ले लें, कोई दूसरा विराम चिन्ह ले लें। अब ले ही लिया तो यहाँ पर इसका कोई एक प्रकार बता दीजिए, कैसे, राम सोहन घर गए, ठीक है। अब ये इसको नहीं लिखेंगे तो यहां पर ये आ जाएगा, ठीक है। लाघव चिन्ह, लघुकरण हेतु, जैसे म बना के लाघव चिन्ह, प्र बना के जीरो बराबर मध्य प्रदेश। हुआ बच्चों ये। तो I hope question number 1 की फॉर्मेटिंग यहां पर आपको समझ में आई होगी, ठीक है। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। जैसे कि आप अगर देखें यहाँ पर तो नेक्स्ट क्वेश्चन का जो फॉर्मेट है या जो टॉपिक था हमारा, ये क्वेश्चन नंबर 1 में तो आएगा ही आएगा ये जो टॉपिक है, लेकिन ये जो क्वेश्चन है ये बॉक्स फॉर्मेट में क्वेश्चन नंबर 8 में आपको पूछे जाएंगे 2019 वालों के लिए। और कितने नंबर के होंगे, तो 3 नंबर के, ठीक है। यही बात मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में समझाना चाह रही थी कि हमारा सिलेबस तो वही है 2019 वाले बच्चों का, लेकिन उसने जो फॉर्मेटिंग कर दी है यहाँ पर, या जो उत्तर लेखन के लिए उत्तर पुस्तिका का जो प्रारूप निर्धारित किया गया है वो न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंगली है, ठीक है। नंबरिंग उतनी ही है, 3 नंबर में बॉक्स फॉर्मेट में आपको ये चीज कर दी गई है। 2020 और 21 वाले बच्चे जल्दी से कमेंट करके बताएं मुझे, हमको ये जो प्रश्न है वो कितने अंकों का पूछा जाएगा, वेरी गुड, दो अंकों का। ठीक है, यहाँ पर अभी ये कितने अंकों का है? तीन। कैसे आंसर लिखने होंगे? तो उत्तर पुस्तिका में ये बॉक्स बना होगा, आपको उसी बॉक्स के अंदर आंसर लिखने होंगे, जितना स्पेस उतने में ही। देखते हैं हमने प्रश्न क्या दिए थे। पहला प्रश्न था, अच्छा यहाँ लिखा हुआ है लोकहितकारी का समास विग्रह। ठीक है, आप यहाँ पर लिख लीजिए क्या होगा, लोक के लिए हितकारी। अभी मेरी राइटिंग यहाँ पर बड़ी बन रही है, अदरवाइज आपके पास वहां स्पेस होगा बराबर। अब देखिए बहुत अच्छा पैटर्न, तत्पुरुष समास। कई बारी क्या होता है, हम कारक के विभक्ति चिन्ह भूल जाते हैं, मतलब नाम भूल जाते हैं, लेकिन का, की, के, के लिए, में, से, ऐसे चिन्हों को देखकर हम तुरंत बता देते हैं कि समास कौन सा होगा, तत्पुरुष समास होगा। लेकिन अब वहां पर याद नहीं आ रहा कि कौन सा तत्पुरुष समास, तो अगेन स्मार्ट वर्क केवल लिख दीजिए तत्पुरुष समास। यदि आपको याद है के लिए विभक्ति चिन्ह कौन से तत्पुरुष समास का प्रकार में आएगी, तो आप यहाँ पर उसको आगे और बढ़ाकर लिख दीजिए कि संप्रदान तत्पुरुष समास। नहीं याद आ रहा तो सिंपल तत्पुरुष समास लिखकर उसको छोड़ दीजिए। लेकिन अगर एक परसेंट भी कंफ्यूजन है बच्चों कि क्या है ये, तो सिंपल तत्पुरुष समास लिखकर आगे बढ़ जाइए। समझ में आया? नेक्स्ट बोला द्वापी का संधि विच्छेद कीजिए। कैसे होगा? देखिए अगर मैं बात करूं तो यहां पर यह संधि विच्छेद होगा दौ धन अपि बराबर अयादि स्वर संधि। कैसे? ये देखिए आई आई अव आव यहां पर दिख रहा है, जो इसकी सबसे बड़ी क्या है, पहचान। ठीक है, द्वौधन अपि बराबर अयादि स्वर संधि। गॉट इट? यहां पर द्वौधन अपि आएगा और आव अगर गया तो वो क्या देकर जाता है, औ। हमने संधि की क्लास में ये पढ़ा हुआ है। पीतांबर में समास बताइए। देखिए मैंने क्लास में भी बोला है, पहले तो समास को आपको वही अटेम्प्ट करना है जो यहां पर हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ आपको बन रहा है। जैसे मैं बता रही हूं कैसे, ये जो सम, ये जो बॉक्स आता है ना बेटा, उसमें प्रश्न यहाँ पे डिलीट हो गया, उसमें लिखा रहता है कि कोई पांच अटेम्प्ट करिए और प्रश्न दिए रहते हैं दस। तो जब भी कोई कंट्रोवर्सी वाला प्रश्न या जिस प्रश्न में आप फंस रहे हैं उसको स्किप कर दीजिए, बल्कि उसकी जगह कोई दूसरा आप अटेम्प्ट कर लीजिए, क्योंकि पांच प्रश्न ही अटेम्प्ट करने हैं, जस्ट उसके दुगने दिए हुए हैं। ठीक है, अब लेकिन अगर कोई प्रश्न वही बन रहा है जो आपको आ रहा है लेकिन उसमें दो आंसर हो सकते हैं, तो दोनों लिख दीजिए। जैसे उदाहरण के लिए पीतांबर में पीला है अंबर जिसका अर्थात करके आपको यहाँ पर नाम लिखना है, ठीक है, कि श्री कृष्ण जी। लेकिन अगर आपने यहाँ पर देखा होगा तो पीतांबर में कई बारी कर्मधारय समास भी देखने को मिलता है, जैसे पीला है जो अंबर। लेकिन कई बारी मैंने एसआई के स्टूडेंट को भी बताया है कि यदि ऑप्शन में यहाँ पर बहुव्रीहि समास भी दिया हुआ है और कर्मधारय समास भी दिया हुआ है तो पहली प्रायिकता आपको ऐसे वाले ऑप्शन में किसको लगाना है, बहुव्रीहि को। तो अब स्पेस कम है तो केवल आप ये बता दीजिए, पीला है अंबर जिसका अर्थात श्री कृष्ण बराबर कौन सा समास, बहुव्रीहि समास। अगर स्पेस वहां पर थोड़ा ज्यादा रहता है तो दो एरो बनाकर जो पहले आ रहा है वो वाला लिख दीजिए और उसके नीचे पीला है जो अंबर कर्मधारय लिख दीजिए। तो रिप्रेजेंटेशन समझ में आया बच्चों दोनों, ठीक है, कि अगर यहाँ पर है जो वाला उसके पास है तो वो लिख दीजिए और अर्थात वाला है तो वो भी लिख दीजिए, तो दोनों लिखा जा सकता है। लेकिन अगर एक ही याद आ रहा है उस टाइम पे एट अ टाइम और एक ही की स्पेस है तो केवल वो लिखिए जिसमें आपको पहली प्रायोरिटी मिल दी बताई है मैंने क्लास में, ठीक है, या बत, आ, सिखाया है, ठीक है। जैसे काली मिर्च का अगर मैं बात करूं, समास विग्रह करने के लिए यहाँ पूछा गया है तो कैसा होगा, ये सिंपल है बिल्कुल, काली है जो मिर्च बराबर कौन सा समास, कर्मधारय, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं लाघव विराम चिन्ह को बताएं, ठीक है, सेम प्रश्न लेकिन लघुकरण हेतु उदाहरण प्रयोग जो भी आपको लिखना है, मध्य प्रदेश बराबर मध्य प्रदेश, जैसा भी आप लिखना चाहें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सदैव आगे बढ़ते रहो, रुकना मृत्यु के समान है। कोई भी विराम चिन्ह यहाँ पर नहीं दिया, आपको बोला इसने कि वाक्य में प्रयुक्त चिन्हों को बताएं कितने चिन्ह यहाँ पर प्रयोग में लाए जा सकते हैं। जैसे कि विराम चिन्ह वाली क्लास में आपने देखा हुआ, हमने हर विराम चिन्ह का उपयोग देखा है, तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर दो वाक्य हैं, सदैव आगे बढ़ते रहो, एक वाक्य ये, रुकना मृत्यु के समान है, तो दो वाक्य यहाँ पर जुड़े हुए हैं लेकिन बीच में कोई समुच्चय बोधक शब्द नहीं है, तो यहाँ पर इसके लिए हम कौन सा चिन्ह यूज में लाते हैं, अर्धविराम। तो अगर स्पेस वहां पर ज्यादा है तो आप पूरे सेंटेंस को पूरा पूरा लिख दीजिए और जहां पर ये चिन्ह आ रहा है मतलब यहां पर इस चिन्ह को लगा दीजिए और लास्ट में एक कौन सा आएगा, पूर्ण विराम। एक और लगा सकते हैं आप डबल इन्वर्टेड कॉमा, लेकिन डबल इन्वर्टेड कॉमा के लिए कुछ मेंशन नहीं किया है तो हम उसको नहीं लगाएंगे। मतलब दो चिन्ह कौन कौन से, पहला अर्ध विराम, लेकिन लिख दीजिएगा एक बारी, और दूसरा पूर्ण विराम। तो दो चिन्ह यहाँ पर क्या हो रहे हैं, प्रयोग में लाए जा रहे हैं। Got it. Next अगर मैं बात करूं तो अपूर्ण विराम चिन्ह को समझाइए बोला, या सिंपल बोला समझाइए नहीं, तो अपूर्ण विराम चिन्ह आप लगा दीजिए कि ये साइन होता है उसका, और उसका उदाहरण लिख दीजिए जो आपकी उत्तर पुस्तिका में आपको नकल में मिलेगा। कहाँ मिलेगा, ये देखिए, पूर्णांक बराबर 200 अंक मिल गया। ठीक है, अंतोतगत्वा का संधि विच्छेद करिए, कैसे होगा? ओ, पहचान दिख गई विसर्ग संधि की, तोड़ दीजिए। अंततः धन गत्वा बराबर कौन सी संधि? विसर्ग संधि। बिल्कुल इजी क्वेश्चन। ठीक है, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं गुड़ाका धनीस, तो यहां से मिला आ, यहां से मिला ई, आ और ई ने मिलकर क्या बता बना दिया? ए, तो बना क्या? गुड़ाका धन ईज बराबर गुड़ाकेश बन गया। और गुड़ाकेश बना, संधि का नाम कौन सा? गुण स्वर संधि। Got it. Next और लास्ट क्वेश्चन, भारत धन इंदु का संधि करिए, तो यहां पर क्या बना? यहां पर अ और यहां से क्या निकला? ई। आ और ई ने मिलके अगेन क्या बनाया? ए। तो शब्द क्या बना? भारत धन इंदु बराबर भारतेंदु। एक सेकेंड, भारत धन इंदु बराबर भारतेंदु, ये बन गया आपका प्रश्न भारतेंदु। यहां पर आपने लिख दिया संधि का नाम अगेन कौन सा? गुण स्वर संधि। ठीक है, तो यहां पर आपने देखा फर्स्ट स्लाइड से लेकर लास्ट तक या पूरे प्रश्नों में एक बारी क्विकली रिवाइज कर लेते हैं इसको कि हमारे प्रश्न का प्रारूप क्या था। क्वेश्चन नंबर एक में यहाँ पर एक नया रिप्रेजेंटेशन, यहाँ पर एक नया रिप्रेजेंटेशन, यहाँ एक नया रिप्रेजेंटेशन। अगर आप पूरी स्लाइड को देखें तो यहाँ एक अलग तरीके से आपने उसको देखा, यहाँ पर इस पैटर्न को अपनाया, यहाँ पर आपने डायरेक्ट मतलब रिटर्न फॉर्म में भी लिखा, परिभाषा के फॉर्म में, यहाँ पर डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन भी किया। तो आप आ, इसको बताने का तात्पर्य क्या है, आपको भी आपकी कॉपी ऐसी ही दिखेगी, लेकिन आप देख रहे होंगे कि कितने सारे डायमेंशन अलग-अलग जा रहे हैं। ठीक है, ये देखिए, तो इससे क्या हो रहा है, कॉपी में आपकी रोचकता बनी हुई है। मैं स्पेशली बात कर रही हूँ paper 5 के प्रश्न पत्र क्रमांक एक की, ठीक है, क्योंकि लास्ट में अगर जो भी प्रश्न आ रहे हैं, जैसे आप ये देख रहे होंगे ये प्रश्न, इन प्रश्नों में आप रिप्रेजेंटेशन नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि स्पेस इतना ही दिया है, आपको लिखना वहीं पर है। तो जितनी क्रिएटिविटी होगी और जितना डायमेंशन होगा वो क्वेश्चन नंबर एक में ही होगा। ठीक है, तो I hope आज के लेक्चर से आपको ये चीज समझ में आई होगी, या आज के answer writing प्रोग्राम से ये चीज समझ में आई होगी कि लिखना कैसे है। और आज का फॉर्मेट खाली रखने का उद्देश्य सबसे बड़ा यही था कि मैं यहाँ पर जितना ज्यादा से ज्यादा क्लास को लाइव बनाकर आपको ये समझा पाऊं कि लिखना कैसे है, तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने कोशिश करी कि क्लास को लाइव माहौल देने के लिए हमने इसको लिखकर क्या करा, समझा बच्चों। नेक्स्ट आने वाले वीडियो में हम कुछ नया कर लेंगे। क्या नया कर लेंगे कि इसी के सामने इसके आंसर मैं आपको फॉर्मेट में लिखकर बताऊंगी। इस प्रकार यहाँ पर हमने जो हमारा 16 अक्टूबर का टेस्ट हुआ था उसका पूरा पूरा answer writing का फॉर्मेट समझा बच्चों। तो मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये answer writing प्रोग्राम कैसा लग रहा है, और अभी तक अगर आपने हमारे answer writing प्रोग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो आप इसको ज्वाइन करिए। स्पेशली 2019 के बच्चे, 2019 के बच्चों के साथ साथ 20-21 के बच्चे भी इसको ज्वाइन करें। क्यों? क्योंकि सिलेबस लगभग सेम है, पैटर्न पूरा का पूरा बच्चों सेम है जो हमारे पेपर में आने वाला है मेंस के। ठीक है, अब अगले टॉपिक की तैयारी आपको अच्छे से करना है। सेम वही प्रोसेस बच्चों, Telegram लिंक पर एक दिन पहले आपका टेस्ट पेपर दे दिया जाएगा। उस टेस्ट पेपर को आपको इस बारी सॉल्व करके उसी Telegram लिंक पर वापस भेजना है। जो भी बच्चा चेक करवाना चाहते हैं अपना उत्तर, वहां पर Telegram लिंक पर अपने उत्तरों को डालें। हम यहां से कोशिश करेंगे कि आपके उस उत्तर को हम चेक करें और उस उत्तर की अगेन सेम आंसर की अगली बारी एक नए तरीके से नए फॉर्मेट में आपको यूट्यूब चैनल में दिखाई देगी। तो बने रहिए Ruchi Dharman Pathshala में और अपने सिलेक्शन में चार चांद लगाइए। कीप योर फायर अलाइव, अपने अंदर की आग को जिंदा रखें। धन्यवाद।